बिहार की सियासत में ललन सिंह बीते कई दिनों से सियासी चर्चा के केंद्र में हैं। ललन सिंह जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। वो फिलहाल बिहार की मुंगेर लोकसभा सीट से सांसद भी हैं। मंगलवार को बिहार का सियासी पारा अचानक उस वक्त चढ़ गया जब ललन सिंह के पार्टी अध्यक्ष पद से इस्तीफे की खबरें News चैनलों पर दिखने लगीं। इस खबर का खंडन करने के लिए बिहार सरकार में मंत्री विजय चौधरी को सामने आना पड़ा। विजय चौधरी ने पत्रकारों से कहा, ऐसी खबर आप लोगों को भले ही मिल रही हो, लेकिन हम लोगों या पार्टी कार्यालय को ऐसी सूचना नहीं है। अटकलें आप लोग खुद पैदा करते हैं और मार देते हैं। जेडीयू में अंदरूनी खाई की बात छोड़ दीजिए, कोई खरोंच तक नहीं है। यानी विजय चौधरी ने ललन सिंह के इस्तीफे की खबर को मनगढ़ंत और काल्पनिक बताया है। उनका कहना है कि बीजेपी नेता सुशील मोदी जेडीयू की बात इसलिए करते हैं कि उनको अपनी पार्टी में कोई नहीं पूछता है, वो पार्टी के किसी कार्यक्रम में नहीं दिखते हैं। वहीं जब पत्रकारों ने अध्यक्ष पद पर ललन सिंह से सवाल पूछा तो वो एक तरह से गुस्से में नजर आए और कहा, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में क्या होता है इस पर आपसे सलाह मशवरा कर लेंगे कि क्या करना है, आप सलाह दीजिए कि क्या करना है। दरअसल 29 दिसंबर को दिल्ली में जेडीयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक प्रस्तावित है। उस बैठक में जेडीयू आने वाले लोकसभा चुनावों और साल 2025 के बिहार विधानसभा चुनावों को लेकर अपनी रणनीति पर भी विचार कर सकती है।